Hello students, welcome back to Arjun coaching classes. Arjun coaching classes में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आरआरसी Chennai की आप लोगों को पता ही होगा कि डीवी और मेडिकल डेट आउट हो चुकी है और डीवी की कट ऑफ भी जारी हो गई है। दोस्तों कट ऑफ देख के रियल में होश उड़ गए हैं, क्योंकि इतनी एक्सपेक्ट नहीं की गई थी दोस्तों Chennai जोन में। ठीक है, तो अभी चलिए पूरा अपडेट देखेंगे। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो अच्छा लगता है तो ज़रूर शेयर कीजिए। मैं ज़रूर एक एक अपडेट आप लोग को देता हूँ दोस्तों हर जोन का। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर ये ऑफिशियल साइट पे आ चुकी है schedule of DV and medical cut off of marks of candidate shortlisted for DV and medical. ठीक है, इसको आप लोग ज़रूर देख लीजिएगा, मैं ऑलरेडी डाउनलोड कर चुका हूँ। तो चलिए हम लोग देखते हैं। तो ये है दोस्तों, जब आप लोग डाउनलोड करेंगे तो आप लोग को पता चलेगा कि आप लोग का जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, ठीक है, इसमें based on the performance of candidates ये सब दिया है। ठीक है, for non P W B D and commercial for apprentice candidates conducted from 19 जनवरी से 23 जनवरी के बीच में हुआ था दोस्तों। और यहाँ पर देखिए इंक्लूडिंग दिया गया है दोस्तों पी डब्ल्यू बी डी और कमर्शियल अप्रेंटिस का इस इसमें शॉर्ट लिस्टेड जिस लिस्ट है डीवी मेडिकल का, इसमें इंक्लूडिंग किया गया है। ठीक है, ये वाला पॉइंट देखिए कि आप लोग को रेगुलरली ये साइट विजिट करना है, ये सब चीज़ दिया गया है। रजिस्ट्रेशन नंबर्स मेरिट के आधार पर नहीं किया गया है बोल रहा है। और ये प्रोविजनली है दोस्तों, और इसमें भी कोई चेंज नहीं किया जाएगा बोल रहा है। कॉल लेटर्स आप लोग को इस वेबसाइट में डाउनलोड करने के लिए मिल जाएगा। और फॉलोइंग डॉक्यूमेंट्स लाना होगा। क्या क्या है, lower portion of call letter जिसको आप लोग काउंटर फॉइल बोलते हैं, फॉइल बोलते हैं, issued to candidates during CBT and PT. PWBD and commercial uh, sorry apprentice candidate must bring lower portion call letter of CBT only. Age proof certificate such as 10th, एक मिनट जूम कर लेते हैं, सच एज टेंथ का लाना है दोस्तों। वही चीज़ है, सारे डॉक्यूमेंट्स लाना है, टेंथ प्लस सभी आप लोग का मैट्रिकुलेशन डॉक्यूमेंट्स और प्लस ग्रेजुएशन का डॉक्यूमेंट्स है तो वो ले आइए। और कास्ट सर्टिफिकेट लगेगा एस सी एस टी का, ठीक है, ओबीसी का सर्टिफिकेट, ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट, ई बी सी का सर्टिफिकेट, सेल्फ डिक्लेरेशन लाना होगा अगर आप लोग माइनॉरिटी वाले हैं, ठीक है, P W B D certificate रहेगा, एक्स सर्विसमैन का सर्टिफिकेट रहेगा, यही सब चीज़ें दोस्तों जो बाकी सभी जोन में होता है। चलिए देखते हैं और क्या चीज़ है, आप लोग इसको पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो कब से होना है देखिए यहाँ पर, आ, यहाँ पर देखिए कैंडिडेट्स आप लोग को देखना है, सेवन डेज पहले ही आप लोग को क्या हो जाएगा, एक्टिव हो जाएगा पीटी और डीवी से। और एबसेंटी कैंडिडेट्स के लिए सत्रह मार्च को है, ठीक, सभी को, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें दोस्तों सत्रह फरवरी से सुनो, शुरू होना है। बढ़िया टाइम दे दिया है और वेन्यू दे दिया है सभी का, हर का अलग अलग है। देखिए DPO office, railway institute, RRC office, DPO office, इस तरीके से, ठीक है। साढ़े नौ बजे देखिए सभी का दे दिया गया है। और दो सौ चौहत्तर पेज है दोस्तों, देखिए यहाँ पर। अब कट ऑफ पर भी चर्चा होगी। यहाँ पर देखिए कितने कैंडिडेट्स का हुआ है, तो nine four nine eight candidates का हुआ है। देखेंगे कितने पोस्ट थी यहाँ और कितने लोगों का सिलेक्शन हुआ है, सेकंड डीवी की कितनी चांसेस है, ठीक है। देखिए सेकंड डीवी का हर जगह चांस है दोस्तों। एनटीपीसी वाले कैंडिडेट्स छटेंगे, ठीक है, क्योंकि उन लोग एनटीपीसी में जाएंगे। और बहुत सारे लोग मेडिकल में भी छट सकते हैं, कई लोग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में भी छट सकते हैं। तो कुछ बहुत सारे रीज़न है दोस्तों, सेकंड डीवी ज़रूर आता है, ठीक है। आप लोग वेट कीजिएगा, अगर नहीं आया होगा कट ऑफ पर तो चलिए देखते हैं कट ऑफ कितनी गई है। देखिए दोस्तों नॉर्मलाइज्ड मार्क्स जो देखेगा, जनरल का 69.9 था, 60.9 था, तो गए है दोस्तों 67.5। कितना बढ़ा है देखिए दोस्तों, 6.4 समथिंग बढ़ा है, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों काफ़ी ये होश उड़ाने वाला कट ऑफ है। ओबीसी का 55.6 था, तीन गुना कैंडिडेट्स को लेना था पीईटी के लिए, तो अभी ओबीसी का फिफ्टी सिक्सटी थ्री पॉइंट थ्री, मतलब आठ नंबर तक लगभग बढ़ा है, सात से आठ नंबर तक। ई डब्ल्यू एस का वैसे ही फोर्टी फोर्टी वन था तो फोर्टी सेवन पॉइंट सिक्स बढ़ा है, मतलब छः से सात नंबर ई डब्ल्यू एस का बढ़ा है। एस सी का दोस्तों फोर्टी नाइन पॉइंट एट से कितना गया है, फिफ्टी सिक्स पॉइंट नाइन, लगभग सात नंबर एस सी का बढ़ा है। ST Candidates का फोर्टी थ्री पॉइंट फाइव से फिफ्टी फाइव पॉइंट थ्री, मतलब दोस्तों डायरेक्ट बारह नंबर बढ़े हैं। काफ़ी हाई कट ऑफ गया है दोस्तों। पी डब्ल्यू बी डी का देख सकते हैं fifty point eight, twenty eight point three, ये विजुअली है ना, ये विजुअल वाला है, ये हैंडीकैप्ड वाला है, ये लोकोमोटिव डिसऑर्डर वाला है, twenty eight point three, fifty four point six, thirty four point seven, इस तरीके से देख सकते हैं दोस्तों। ये फाइनल कट ऑफ है। एक्स सर्विसमैन का फोर्टी वन पॉइंट वन, इनका ज़्यादा नहीं जाता दोस्तों, क्योंकि इनका बहुत कम कैंडिडेट्स लोग एक्स सर्विसमैन वाले लोग आते हैं। तो ये दोस्तों आप लोग देख सकते हैं सबसे ज़्यादा ST कैटेगरी वालों का बारह मार्क्स बढ़ा है दोस्तों, कोई भी इतना प्रेडिक्ट नहीं कर सकता था, ठीक है। तो डीवी मेडिकल का ये लिस्ट जो है दोस्तों सबसे ज़्यादा अगर एसटी वालों का बढ़ा है तो Chennai जोन में बढ़ा है। तो ये होश उठाने वाला कट ऑफ है दोस्तों। वीडियो कैसा लगता है ज़रूर कमेंट करें और शेयर कीजिए, हर अपडेट आप लोग को चैनल में मिल जाएगी, ठीक है। तो आज के वीडियो में इतने ही दोस्तों, और कुछ भी अपडेट रहता है तो मैं ज़रूर लाऊंगा। ओके दोस्तों, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।